अच्छा जी, अच्छा इस by the end of this chapter इन्होंने इस तरह की एक छोटी सी वेबसाइट बनाई हुई है। इन्होंने बोला भाई ऐसी वेबसाइट अगर आपसे बन जाए तो इसका मतलब है कि इस चैप्टर का मकसद क्या हो गया, पूरा हो गया। ठीक है, इस तरह की एक मैंने आपको बना के दिखा दी है वेबसाइट, आपने भी क्या करना है, इस तरह की एक वेबसाइट बना लेनी है ख़ुद से। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि यार understanding C S S, thinking inside the box. कह रहे हैं कि आप क्या करो, ये आपको समझा रहा है कि सी एस एस होती क्या है, कैसे समझा जाए सी एस एस को। तो इसने कहा है कि आप हर चीज़ को समझें कि वो बॉक्स में है। The key to understand how C S S works is to imagine that there is an invisible box around every H T M L element. जैसे कि ये एक एच टी एम एल का पेज इन्होंने बनाकर दिखाया है, जो कि पिछले चैप-, पिछले पेज पे इन्होंने कंप्लीट कर लिया था यहाँ पे, सही है। ये इस तरह का एक पेज, तो वो यहाँ पे इस तरह का एक पेज दिखा रहे हैं। अब ये जो पेज है इसमें ये कह रहा है कि आप इमेजिन करें कि हर एलिमेंट इसके अंदर जो है वो एक इनविजिबल बॉक्स में पैक हुआ हुआ है, रैप हुआ हुआ है। अच्छा, अब आए अगले पेज पे ज़रा। ये असल में इस तरह से मज़ा नहीं आएगा, इसको हम व्यू चेंज करते हैं, व्यू चेंज करते हैं टू पेज, है ना। बुक तो रियल बुक तो इस तरह खुली होती है कि लेफ्ट पे एक पेज होता है, राइट पे एक पेज होता है। तो इन्होंने यहाँ पे बोला हुआ है कि भाई पहले आप देखें ना इसको, और on this page you can see basic H T M L, on the right hand page you can see the same H T M L page, but I have added outlines to each of the elements so that you can see how C S S will treat each element, uh, as if it lives inside its own box. ये इसने क्या किया है, इसने बोला भाई मैंने राइट हैंड साइड पे ना आउटलाइन बना दिया है कि कहाँ कहाँ पे एलिमेंट है। अच्छा, अब आप इसमें नोट करें, पहला एलिमेंट तो बॉडी खुद है, दूसरा एलिमेंट
Yes sir. Copy
जो हेडिंग है वो दूसरा एक एलिमेंट है, उसके नीचे मोस्ट प्रॉब्ली एक पैराग्राफ है, और पैराग्राफ के अंदर ये ग्रीन डब्बा क्या चीज़ है,
Italic.
Italic है। इटैलिक का एक एलिमेंट होता है आई करके, वो लगा हुआ है इसके अंदर। अच्छा, फिर इसी तरह एक और पैराग्राफ है, और एक और पैराग्राफ के अंदर ये इंग्लैंड जो है वो अंडरलाइन हुआ हुआ है। इस तरह इंग्लिश स्टेट गार्डन्स जो है वो भी अंडरलाइन हुआ हुआ है। तो ये दोनों एलिमेंट्स हैं। लास्ट में एक और पैराग्राफ है, लेकिन इसके अंदर मज़ीद कोई एलिमेंट नहीं है इस पैराग्राफ के। लास्ट वाले पैराग्राफ के अंदर कोई और कोई अंडरलाइन, कोई बॉर्डर, कोई इटैलिक वगैरह नहीं हुआ हुआ। अच्छा, तो कह रहा है कि यार in this example Uh, block level elements are shown with red border and inline element is shown as green border. कह रहा है कि इसमें क्या किया मैंने, कुछ एलिमेंट पर रेड बॉर्डर लगाया जो कि ब्लॉक लेवल है, कुछ पे ग्रीन लगाया है जो कि इनलाइन है। इनलाइन और ब्लॉक का फ़र्क पता है आप लोगों को, एच टी एम एल में हमने देख लिया था ये। अच्छा, कह रहे हैं कि जी the body element creates the first box, इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं कि क्या हुआ है। Then H one, H two, paragraph, italic and anchor tag, uh, elements each create their own box within it. ठीक है, using C S S you could add border around any of the boxes, specify its width and height, uh, और add a background colour to do the same. You can also control text inside a box. कह रहे हैं कि यार आप ना सी एस एस के ज़रिए ना ये इस तरह का बॉर्डर लगा सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पे लगा के दिखा दिया है। कह रहे हैं या तो आप इस तरह का बॉर्डर लगा दें या तो आप बैकग्राउंड का कलर दे दें उसको, तो उससे क्या होता है कि आपको उस बॉक्स की ना एक्चुअल विड्थ और हाइट इस वक्त क्या है वो पता लग जाती है। ठीक है, अच्छा अब ये कह रहा है कि यार स्टाइल इस पर कौन-कौन सा अप्लाई हो सकता है। इसने बोला है कि जो बॉक्सेस होते हैं ना, जो इसमें जो, जो चीज़ बॉक्स बॉक्स नज़र आ रही है उसकी विड्थ, हाइट और बॉर्डर, ठीक है, और बैकग्राउंड कलर, अ, एंड पोजीशन वगैरह, ये सारी चीज़ें चेंज की जा सकती हैं। अच्छा, इसी तरह जो टेक्स्ट है, जितना पार्ट इसके अंदर टेक्स्ट नज़र आ रहा है, क्योंकि हर बॉक्स एक्चुअल में तो एक बॉक्स है, लेकिन कुछ बॉक्सेस ऐसे होते हैं जिसके अंदर टेक्स्ट होता है। जैसे इमेज होती है ना, इमेज भी एक बॉक्स है लेकिन उसके अंदर टेक्स्ट नहीं होता। ठीक है, इसी तरह जो, अ, एक हमारे पास, अ, अ, कोई वीडियो लगी हुई है या कोई ऑडियो है, ठीक है, वो भी बॉक्स होता है लेकिन हर बॉक्स में टेक्स्ट नहीं होता। तो ये जिसमें टेक्स्ट होता है उसकी बात करेंगे, type face, size, colour, italic, bold, upper case वगैरह, ये सारी चीज़ें क्या कर, की जा सकती हैं, चेंज की जा सकती हैं जो टेक्स्ट वाले आइटम्स हैं उसके अंदर। ज़रा सेट मेट तो कर देना इसको यार, चल रहा था पता नहीं उधर हवा दे रहा था। <laughs> अच्छा, वापस इसका व्यू मैं पहले जैसा कर देता हूँ। That was continuous scroll.
अच्छा, यहाँ पे ये वही वाली बात कर रहे हैं कि C S S associate style rules with H T M L elements. कि सी एस एस का काम क्या होता है कि एच टी एम एल के जो एलिमेंट्स पहले से मौजूद हैं, हर एच टी एम एल के साथ कोई ना कोई स्टाइल एसोसिएट कर देता है कि जी इस पे ये स्टाइल लगा दो, इस पे ये स्टाइल लगा दो, इस तरह करके स्टाइल एसोसिएट कर देता है। अच्छा, CSS works by associating rule with HTML elements. They, uh, these rule govern how to how the content of a specified element could be displayed. A CSS rule contain two part, a selector and declaration. Sorry मैं वो गलत बोल गया था, रूल नहीं था वो, डिक्लेरेशन था ये, सही है। तो इसने कहा कि यार ये सेलेक्टर है और ये डिक्लेरेशन है। डिक्लेरेशन किससे मिलके बनती है? एक की और एक वैल्यू, ठीक है। की और वैल्यू क्या होता है जी, वो आ, आ, एक रूल होता है एक्चुअली, ये सब पूरा मिला के एक रूल होता है, ठीक है जी। ये रहा प्रॉपर्टी और वैल्यू, ठीक है जी। आ जाओ अब आगे आ जाओ। यहाँ पे ये वाला चैप्टर हमारा क्या हो गया, कंप्लीट तो नहीं हुआ खैर। अच्छा, यहाँ पे अब ये बता रहा है कि यार एक्सटर्नल सी एस एस कैसे लगेगी, जो अभी अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले लगा के ऑलरेडी दिखा दी है, ठीक है। अलग से फाइल बना के ये सी एस एस लगाना बताया इसने। इंटरनल सी एस एस यहाँ पे टैग लगा के हेड के अंदर ये टैग लगाया गया है, इसके अंदर ये लगा के आपको बताया गया है। और इनलाइन सी एस एस का इन्होंने जिक्र नहीं किया, लेकिन इनलाइन भी सी एस एस जो है वो लग जाती है। अच्छा, यहाँ पे अब ये बात हो रही है कि सी एस एस सेलेक्टर्स कौन-कौन से हैं। अब कह रहे हैं कि जी there are many different type of C S S selectors that allow you to target rules to specify element in H T M L document. कह रहे हैं कि भाई बहुत सारे सेलेक्टर्स हैं। द टेबल और ऑन द अपोजिट पेज, यानी कि नेक्स्ट पेज के ऊपर जो एक टेबल बनाई हुई है इन्होंने, introduces the most commonly used C S S selector, ठीक है। अभी इस, इस पॉइंट पे ये तमाम सेलेक्टर्स का जिक्र नहीं कर रहा, ये कौन से वाला बता रहा है, सिर्फ जो मोस्ट कॉमनली यूज्ड है सिर्फ वो बता रहा है, सारे नहीं बता रहा अभी। On this page there is an H T M L file to demonstrate which element this C S S selector would to apply. कह रहे हैं यार इस पेज पे अगर आप देखें ना, यहाँ पे कुछ मैंने एच टी एम एल का कोड लिख दिया है और इस एच टी एम एल के कोड के ऊपर उसको अप्लाई किया जाएगा उन सी एस एस के सेलेक्टर्स को, ठीक है। तो ये डेमोन्स्ट्रेशन होगी कि अच्छा जी किस पे लगा रहे हैं तो किस पे लग रहा है, कैसे हो रहा है। अच्छा, और क्या बात बोली इसने, CSS selectors are case sensitive, so they must match element name and attribute value exactly. अच्छा, अब एच टी एम एल के अंदर ना ये वाला चक्कर नहीं था। एच टी एम एल किसी हद तक जो है ना उसमें केस सेंसिटिविटी का इशू था ही नहीं। यानी कि अगर एच वन का जो टैग है, अगर मैं वो कैपिटल में एच वन लिख दूँ, हालांकि स्मॉल है वो जो बुक में हर जगह लिखा हुआ है, लेकिन अगर कैपिटल में लिख दूँ तो क्या एच वन डिस्प्ले हो जाता है?
Yes sir.
लेकिन अब सी एस एस में ऐसा नहीं होगा, ठीक है। ये सिर्फ एच टी एम एल के अंदर ही है। अदरवाइज़ जितनी भी programming लैंग्वेजेस हैं, जैसे javascript है, सी शार्प है, सी प्लस प्लस, ये सारी की सारी क्या होती है, केस सेंसिटिव होती है। सी एस एस जो है वो भी केस सेंसिटिव है, यहाँ पे इन्होंने बता दिया। यानी सी एस एस में अगर स्मॉल से कोई चीज़ लिखी हुई है तो स्मॉल से ही लिखनी होगी वो, ठीक है। जैसे कलर लिखा था मैंने, कलर और इक्वल्स टू रेड लगा दिया था, तो वो कलर मुझे स्मॉल से ही लिखना होगा, ठीक है। तो केस सेंसिटिव है। इसी तरह सेलेक्टर्स भी क्या हैं, वो केस सेंसिटिव हैं। अच्छा जी, there are some more advanced selectors which allow you to select element based on attribute and their values, and that is covered on page 292. सही है, पेज 292 पे कह रहे हैं जो बचे हुए सेलेक्टर हैं ना वो सारे आपको पढ़ा दूंगा मैं, लेकिन अभी थोड़े से यही वाले देख लो सिर्फ। अच्छा जी, आज की class में अगर हम ये सेलेक्टर हमें समझ आ जाए अगर, तो मैं ये समझूंगा कि आज की class का मकसद हमारा पूरा हो गया।